Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो, आज की कहानी जो मुझे है सुनानी, it's all about the taxonomic categories. आई बात समझ में? देखिए, categorization is very very important for our life. Categorization हमें ये बताता है कि लाइफ में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को कैटेगराइज नहीं करें तो उसमें जो फालतू अचड़ा कचड़ा है सब उसी में सम्मिलित रहता है और हम कभी भी नहीं सम, ये नहीं समझ पाते कि हमारी प्रायोरिटी क्या है। So categorization is the most important thing in our life. तो जब हमारे लाइफ के लिए कैटेगराइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है तो इस बड़े वर्ल्ड के लिए, इस बड़े लिविंग वर्ल्ड के लिए कैटेगराइजेशन कैसे ना इंपॉर्टेंट हो बच्चों। सो, आज की कहानी इट्स ऑल अबाउट घूमेगी कैटेगराइजेशन के बारे में। प्लीज ध्यान से सुनना, ये कोई टफ लेक्चर नहीं है, इसमें मैं सिर्फ दो चीजें बताने वाली हूँ, पर इसकी कहानी सुनकर आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। समझ में आ गई बात? Now let me tell you something about taxonomic categories. देखिए क्या होता है, what is the taxon. ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है कि what is the taxon. ठीक है, मैं इसके लिए आपको कुछ चीजें बताने चाहती हूँ तो आपको बहुत ही मजा आएगा, ध्यान से देखो। What is taxon? देखिए सबसे पहले हम टेक्सॉन के बारे में जानते हैं, ये होता क्या है। ठीक है, टेक्सॉन का मतलब होता है ग्रुप मेरे बच्चों। ठीक है, टेक्सॉन का मतलब होता है ग्रुप। ठीक है, what is the means of taxon बच्चों? ग्रुप। अब ग्रुप किसी भी चीज का हो सकता है। ठीक है, जैसे कि अगर मैं बोलूं कि अगर मुझे चार पैर के जानवरों को आ, किसी ग्रुप में रखना है, ठीक है, चार जिनके चार पैर होते हैं उनको मैं टेट्रापोडा कहती हूँ। ठीक है, तो टेट्रापोडा के जितने भी जीव होंगे, जितने भी चार पैर वाले जीव होंगे, वो सब टेट्रापोडा के अंदर आएंगे। It means to say that कि टेट्रापोडा एक ग्रुप है। आ गई बात समझ में? तो टेट्रापोडा एक ग्रुप है जिसके अंदर सारे चार पैर वाले जानवर आते हैं। टेक्सॉन जो होता है वो किसी भी प्रकार का ग्रुप हो सकता है। एक बहुत ही बेहतरीन आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। सपोज that कि मेरे क्लास में सौ बच्चे हैं। ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है ग्रुपिंग, क्यों करना चाहिए ग्रुपिंग, ये सारी चीजें आज की क्लास में हमें सीखनी है बच्चों। ठीक है, सो सपोज that कि मेरी क्लास में सौ बच्चे बैठे हुए हैं, उसमें मुझे मोहन नाम के एक लड़के को ढूंढना है। अब क्या है, मोहन है, तो मुझे यह समझ में आ गया कि मोहन जो है वो लड़के का नाम है। हालांकि आजकल लड़का लड़की सब एक बराबर ही हैं, लड़कों का नाम लड़कियों का नाम सब एक जैसा होता है, पर 99%, 99.99 पर पॉसिबिलिटी ये होती है कि मोहन जो है वो एक लड़के का नाम होगा।
अब मैं चाहती हूँ कि किसी एक क्लास में मैं मोहन नाम के लड़के को ढूंढ लूं। अगर मैं मोहन नाम के लड़के को ढूंढना चाहती हूँ और उस क्लास में 50 लड़के और 50 लड़कियां हैं, तो सबसे पहले एलिमिनेशन किनका हो गया? लड़की वाले ग्रुप का एलिमिनेशन हो गया, लड़की वाला ग्रुप अलग। अब हमारे पास 50 लड़कों का ग्रुप है और उसी लड़के में एक लड़का छुपा हुआ है मोहन। एक हमने पहली ग्रुपिंग कर दी। अब हम क्या करेंगे, मोहन जो है न्यू मार्केट से आता है। उस न्यू मार्केट के जब हम लिस्ट निकालेंगे क्लास की और एड्रेस देखेंगे तो उस क्लास में हमें समझ में आया कि 10 लोग न्यू मार्केट से आते हैं, ठीक है, 10 लोग न्यू मार्केट से आते हैं, ठीक है। उसके बाद 40 लोगों का एलिमिनेशन हो गया, बचे कितने मेरे बच्चों? 10। अब क्या होगा, मैंने एक लिस्ट बनाई कि ये जो मोहन नाम का लड़का है उसका अगर मैंने जब एड्रेस देखा तो मैंने देखा स्ट्रीट नंबर 2 से मोहन आता है। अब स्ट्रीट नंबर 2 जब मैंने देखा तो उसमें से मुझे पता चला कि यहाँ पर तो 3 ही लोग आते हैं, ठीक है, 3 लोग आए। अब स्ट्रीट नंबर मैंने 10 में से 7 को और एलिमिनेट किया, बचे 3। जब मैंने हाउस नंबर देखा, ठीक है, जब मैंने कॉलोनी नंबर देखा तो कॉलोनी में मैंने देखा कि सिर्फ 2 बच्चे आते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं देखूंगी नाम, ठीक है, अगर उन दोनों बच्चों का मोहन ही नाम हुआ तो मैं दोनों का घर का नंबर देखूंगी। समझ में आई बात? घर का नंबर है 52 मोहन का, तो मैंने उन दोनों बच्चों जिनके दोनों का नाम मोहन था उसमें 52 नंबर वाले मोहन को ढूंढ लिया कि नहीं ढूंढ लिया। इसका मतलब क्या समझा कि आपने 100 ग्रुप वाले जाइंट क्लास में एक व्यक्ति मोहन को ढूंढ लिया। कैटेगराइजेशन करने से, ध्यान से समझना, किसी भी टैक्सोनॉमिक स्टडी से क्या फायदा होता है? किसी भी टैक्सोनॉमिक स्टडी से हमारी जो स्टडी होती है वो कन्वीनियंट हो जाती है, ये आपको पता होना चाहिए। आपकी जो स्टडी होगी वो कन्वीनियंट हो जाएगी, वो इजी हो जाएगी, ठीक है, पढ़ने में ज़्यादा आसान रहेगा। अब पूरी क्लास के एक एक बच्चे को पढ़ने से अच्छा है कि हम सीधे उस मोहन पर पहुंच सकते हैं। सो ग्रुपिंग करने से कोई भी चीज़ आसान हो जाती है। डेली लाइफ में जब आपकी मम्मियाँ कपड़ों को तह लगाती हैं, सोचो तो आपकी मम्मी सब भूसे जैसे, अपनी बात नहीं कर रहे अपन, ठीक है, पर मम्मियाँ क्या करती है, पूरे कपड़ों को एक ही अलमारी में भर देती है, जा नहीं, जीन्स को, टॉप को, ठीक है, शर्ट्स को, स्कूल ड्रेस को, इन सब को अलग अलग जगहों पे रखती है। और जैसे ही हम अपना कपबोर्ड खोलते हैं तो हमें क्या दिखता है, हमें ये दिखता है कि ड्रेस वाले सेगमेंट में सीधे हमारी नज़र जाती है और हम वहाँ से ड्रेस निकाल लेते हैं। पर अगर सारे कपड़े मिक्स होते तो क्या आप अपना डिज़ायर स्कूल ड्रेस ढूंढ पाते? आंसर है नहीं। इस लिविंग वर्ल्ड में हर ऑर्गेनिज्म को इंडिविजुअली पढ़ पाना इज़ इम्पॉसिबल मेरे बच्चों। समझ में आई बात? लिविंग वर्ल्ड में जो है इतने सारे ऑर्गेनिज्म को पढ़ पाना इम्पॉसिबल है, हम नहीं पढ़ सकते। तो क्या हर ऑर्गेनिज्म को छोड़ दिया जाए? हर दिन एक नया ऑर्गेनिज्म डिस्कवर होता है, हर दिन एक नया प्लांट डिस्कवर होता है। पर जब हम लोग प्लांट kingdom पढ़ेंगे या एनिमल kingdom पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि हमने बहुत सारे प्लांट पढ़ने हैं, पर हर प्लांट को याद रख पाना इज़ रियली वेरी डिफिकल्ट मेरे बच्चों। तो हम क्या करते हैं, सब चीज़ों की ग्रुपिंग कर देते हैं। समझ में आई बात? अब देखो, तो ग्रुपिंग करने से कोई भी जो स्टडी होती है वो इजी हो जाती है, वो कन्वीनियंट हो जाती है, ठीक है। इससे हम क्या कर सकते हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म या प्लांट को रैंक दे सकते हैं कि तुम इस रैंक में हो, तुम इस रैंक में हो, तो इस, तुम इस रैंक हो, तुम इस रैंक में हो। तो इस पूरे living world में हर किसी को पढ़ पाना जो है, हर ऑर्गेनिज्म या हर प्लांट को पढ़ पाना इज इम्पॉसिबल बच्चों। So, so make our study convenient and easy, we have to make the groups, and the groups of, uh, groups of organism और प्लांट इज कॉल्ड एज टैक्सॉन, ठीक है। So if we are talking about the study of taxon, ध्यान से समझो, अगर हम क्या कर रहे हैं, स्टडी ऑफ टैक्सॉन, ठीक है, study of taxon is called as taxonomy. ध्यान से समझो, study of taxon is called as taxonomy, ठीक है। समझ में आई बात? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? So different types of group is called as taxon and the study of group is, uh, called as taxonomy, या study of taxon is called as taxonomy. समझ आ गई बात? इसमें, इसमें कोई कंफ्यूजन अभी तक तो नहीं हुआ कि क्यों हम करते हैं, क्या होता है ग्रुप। ग्रुप दुनिया में हर जगह होता है बच्चों, चाहे क्लास में बच्चों को सेपरेट करना है, गाय और भैंसों में गाय भैंस को अलग करना है, गाय भैंस में बकरी को अलग करना है। सो ग्रुपिंग करने से हम किसी भी चीज़ को आसानी से चूज कर सकते हैं, इतनी दिक्कत हमें कभी भी नहीं होगी क्योंकि इतने बड़े living world को हम पढ़ नहीं सकते, ठीक है। नाउ टेक्सॉन जो है, एक सिंगल की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। टेक्सॉन मतलब सिंगल, और अगर मैं टेक्सा लिख रही हूँ तो प्लूरल, ठीक है। टेक्सा लिख रही हूँ तो क्या होता है बच्चों, प्लूरल, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं। It is the unit of classification, ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए कि it is the unit of classification. In fact represents any level of grouping of organism based on certain easily observable observable common characteristics like, ठीक है, यहाँ पर एक लाइन लिखी है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का या किसी भी प्लांट का हम ग्रुपिंग करते हैं तो रैंडमली ऐसे कहीं भी नहीं उठा के फेंक देते बच्चों। We have to observe some common characteristics, ठीक है, हमें कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स देखने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको एक कॉमन कैरेक्टर बताती हूँ, वो देखिएगा, ठीक है, देखना। जैसे कि मैं कॉमन कैरेक्टर किसका ले लूं, सपोज that कि मैं कोई एक कॉमन कैरेक्टर ले रही हूँ इंसेक्ट का, ठीक है, ओके। अगर मैं बोल रही हूँ इंसेक्ट है, इंसेक्ट है, मुझे नहीं पता एक्स वाई जेड कोई भी इंसेक्ट हो सकता है। सपोज that कि मेरे घर में आज दो इंसेक्ट निकले, एक था एक्स बच्चों और एक था वाई, डन हो गई इतनी बात। अब मुझे कैसा पता चलेगा कि इंसेक्ट है? सबसे पहले इनमें क्या होने चाहिए, जॉइंटेड लेग्स, ठीक है, इनमें क्या होने चाहिए मेरे बच्चों, जॉइंटेड लेग्स होने चाहिए। कॉकरोच हो गया, आपका क्या वो हो गया, आ, क्या कहते हैं उसको, ग्रास हॉपर हो गया, किसी भी मक्खी हो गई, मधुमक्खी हो गई, इन सब में आपको क्या दिखाई देते हैं, जॉइंटेड लेग्स दिखाई देते हैं, देते हैं, कोई दिक्कत है इसमें? और इसमें क्या दिखाई देता है, जॉइंटेड लेग्स होगा, इसके पास भी जॉइंटेड लेग्स होगा। उसके बाद जॉइंटेड लेग्स इसमें भी होना चाहिए। और क्या हो सकता है, हम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स और क्या देख सकते हैं, विंग्स देख सकते हैं, ठीक है। चाहे किसी भी प्रकार की आप बात करें इंसेक्ट की, विंग्स तो उसमें होते ही होते हैं। और क्या होना चाहिए भैया, आईज होना चाहिए। क्या होना चाहिए, आईज इसमें भी होने चाहिए। तो अगर कोई एक ऐसा ऑर्गेनिज्म हमारे घर पर निकला, सपोज that कोई ऑर्गेनिज्म अगर हमारे घर पे निकला और हम नहीं जानते, क्योंकि दुनिया हम इतने होशियार तो है नहीं भैया कि हम आइंस्टीन के पूर्वज तो है नहीं, ठीक, और ना हम इतने होशियार है कि सारी चीज़ें जो है, होशियार तो हम बहुत है खैर, पर इतने होशियार नहीं है कि दुनिया में जितने ऑर्गेनिज्म उनका सबको जूलॉजिकल, बॉटनिकल या जितने भी प्लांट है उनका सबका बॉटनिकल नेम याद कर रखें। तो इसलिए हम क्या देखते हैं, we always observe the common characteristics. We are we are not able to find the name but we are able to find the category कि ये किस कैटेगरी का होगा, ठीक है। जैसे कि बचपन में मेरे आंख, मेरे जो कान में एक कीड़ा घुस गया, ध्यान समझना, मेरे आंख, देखो ये ना, ये जो कहानी, ये जो जो हम लोग आज पढ़ रहे हैं, जस्ट अ स्टोरी, ठीक है। अगर आप स्टोरी समझ जाओगे तो आप पूरी स्टोरी का स्टोरी लाइन समझ जाओगे कि हम क्यों पढ़ रहे हैं। देखो क्या होता है, एक बार अंधेरा था, लाइट गोल थी और मैं, मेरे कान में कचरा कचरा बोल रही हूँ, कीड़ा घुस गया, ठीक है, फट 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 करता रहा। उसके बाद मैंने कान में गर्म तेल डाल लिया तो वो भुन गया, वहीं पर फ्राई हो गया उसका, ठीक है। सुबह मेरे को बहुत दर्द होने लगा तो मैं डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने निकाला तो उसने ये नहीं बताया कि वो क्या है, समझो बात को, उसने ये नहीं बताया कि वो क्या है, उसने बताया ओ my god this is an insect. समझ में आई बात? इंसेक्ट क्या देखा डॉक्टर ने? उसने देखा कि पड़ा हुआ जो इंसेक्ट था उसके लेग्स थे, उसकी विंग्स थे, उसकी आईज थे। तो मैडम लेग्स तो जो है तो उसके भी होते हैं, बर्ड्स के भी होते हैं, विंग्स तो बर्ड्स के भी होते हैं। इंसेक्ट में ज़्यादातर दो से ज़्यादा लेग्स होते हैं, ठीक है। जो आपके बर्ड्स होते हैं उसमें हमेशा दो ही लेग्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये समझ में आई बात? तो हमको नाम नहीं पता है बट हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को देखकर उसके सिंपल कैरेक्टर्स को देखकर उसकी कैटेगरी बता सकते हैं, ठीक है। आ गई बात। कोई भी सूंड होगी तो हम क्यों बोलते हैं कि ये हाथी है? किसी भी कलर का हाथी हो, ब्लू हो, ब्लैक हो, पर अगर सूंड है तो हम क्या कह देते हैं, हाथी है, ठीक है। जो जिसके भी इतने बड़े बड़े कैनाइंस दिखते हैं तो हम क्या बोलते हैं, बड़ा दिखाई दे रहा है, जायंट दिखाई दे रहा है, सूंड दिखाई दे रही है, बड़े बड़े ईयर पिन्नास दिखाई दे रहे हैं, तो हम क्या बोल देते हैं, हाथी है, ठीक है। कोई सामने बोल रहा है, अच्छी बातें कर रहा है, बढ़िया गाना गा रहा है, प्यार की बातें कर रहा है, प्यार की बातें, तो हम क्या बोलते हैं, इंसान है, अच्छा इंसान है। कोई गालियां बक रहा है, बुरा इंसान है। कोई गुंडा है, गुंडा इंसान है, ठीक है।
तो हम समझ गए ना कि सब क्या है, इंसान। सो, किसी क्या देखा तुमने, दो हाथ देखे, दो पैर देखे, दो आंख देखे, एक नाक देखी, दो कान देखी, तुमने यही देखा ना, ये सब देख के तुमने बोला ना इंसान है। तो किसी भी सिंपल कैरेक्टर को देखकर हम उसकी रैंक, उसकी कैटेगरी पता लगा सकते हैं कि वो इंसान है। आगे बात करें, सो, यहाँ पे भी देखो यही लिखा हुआ है। So like insect represent a group of organism that share some common features. जैसे कि मैंने बर्ड में कितने बताए आपको, दो, पर इसमें हमेशा कितने होंगे, थ्री पेयर जॉइंटेड लेग, ठीक। Hence insect can be uniquely recognise and classified. अगर किसी के पास तीन पेयर जॉइंटेड लेग्स दिख रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं लेना है, विंग्स हैं, आंख है, तीन पेयर जॉइंटेड लेग्स है, सीधा इंसेक्ट है। कुछ मत सोचो कॉकरोच है, ग्रास हॉपर है, मधुमक्खी है, इंसेक्ट है, ठीक है। सो देवर, जैसे हम किसी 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 लड़ने जाते हैं और उसने बोले तेरी तो ऐसी की तैसी, तो हम क्या बोलते हैं क्या बुरा इंसान है, हमको नहीं पता सोहन मोहन रोहन उसका क्या नाम है यार, ठीक है। So they were given and definite rank categories in the taxonomic hierarchy, ठीक है। तो इसलिए इंसेक्ट को हम लोग क्लास इंसेक्टा में रखते हैं, ठीक है, फाइलम ऑर्थ्रोपोडा में रखते हैं, kingdom एनिमेलिया में रखते हैं, ठीक है। तो kingdom एनिमेलिया में समझाती हूँ, देखो इंसेक्ट को, इसीलिए हम लोगों ने इंसेक्ट के लिए अलग हायरार्की रखी, ठीक है। इंसेक्ट क्या है ध्यान समझना, इंसेक्ट क्या है बच्चों, इंसेक्ट एक क्या है, इंसेक्ट क्या है बेसिकली एक एनिमल है। तो इसका kingdom क्या होगा बच्चों, इसका kingdom होगा एनिमेलिया, डन, ठीक है। उसके बाद दो तीन सारे नहीं बताऊंगी, थोड़े से बताऊंगी। क्लास, उसके बाद फाइलम, ठीक है। फाइलम इसका क्या होगा, अभी ये भी पढ़ाऊंगी मैं। इसका फाइलम क्या होगा बच्चों, ऑर्थ्रोपोडा। अब जितने भी ज्वाइंटेड लेग्स बॉडी में पाए जाते हैं वो सारे किस में आएंगे, ऑर्थ्रोपोडा के अंदर, ठीक है। और इसकी क्लास क्या होगी, इंसेक्टा। क्या होगी, इंसेक्टा, ठीक है, क्योंकि ऑर्थ्रोपोडा में बहुत सारे आते हैं, ठीक है, वेब वाले आते हैं, बहुत सारे आते हैं, पर इंसेक्ट की क्लास इसके लिए बनाई गई है, इंसेक्ट्स के लिए बनाई गई। तो जितने भी इंसेक्ट जैसे दिखते हैं वो सारे क्लास इंसेक्टा के अंदर आएंगे। समझ में आई बात? आइए देखते हैं। तो ये क्या हो गई हायरार्की, हमने मेंटेन कर लिया कि भैया किंग है, एनिमल है, फाइलम ऑर्थ्रोपोडा का, पर इसकी हायरार्की में और फाइलम के बाद क्लास आएगा और क्लास इसकी इंसेक्ट ही होनी चाहिए और क्लास इंसेक्टा के अंदर इसको पटक दो। So we maintain the taxonomic hierarchy. आ गई बात समझ में? यहाँ पे ये भी लिखा, हायरार्की का मतलब होता है वंशागतिकी, ठीक है, समझो वैसे जैसे कि आ, आ, आप जैसे दादाजी का बेटा आपके पापा और आपके आप आपके पापा के बच्चे आप और आपके बच्चे आपके बच्चे आप आपके बच्चे, ठीक है। तो हायरार्की मेंटेन है, दादा पापा आप और आपके बच्चे। सो वैसे ही होता है kingdom फाइलम क्लास ऑर्डर। पढ़ा बढ़ाती हूँ उसके बारे में, देखिए। All category together constitute taxonomic hierarchy, ठीक है। ऑल कैटेगरीज, यहाँ पर नाम च, बात चली है तो दूर तक जाएगी। देखिए कौन कौन सी कैटेगरी, अगर मैं बात करूं taxonomic hierarchy की, ठीक है, अगर मैं किसकी बात करूं, taxonomic hierarchy की बात करूं, तो ये हायरार्की क्या है, ठीक है, किसकी, मतलब कोई भी ग्रुप में कहीं भी घुसा सकती हूँ क्या, है, कोई भी ग्रुप कहीं भी घुसा सकती हूँ क्या? नहीं।
इसकी एक हायरार्की है, हमेशा याद रखो कि सबसे बड़ा ग्रुप सबसे पहले होता है, ठीक है। सबसे बड़ा ग्रुप मेरे बच्चों सबसे पहले होता है, आई बात समझ में। और सबसे बड़ा ग्रुप होता है kingdom, ठीक है। हम लोगों ने विटेकर क्लासिफिकेशन पढ़ा और उसमें हमने ये पढ़ा कि फाइव kingdom क्लासिफिकेशन होता है। फाइव kingdom क्लासिफिकेशन में हम लोगों ने पढ़ा मोनेरा, प्रोटिस्टा और आपका प्लांटे, फंजाई और एनिमेलिया। सबसे बड़ा kingdom होते हैं सबसे बड़े, ठीक है। तो सबसे पहले होता है kingdom, ठीक है। kingdom के बाद आता है फाइलम, ठीक है, जैसे कि एनिमल kingdom का एक फाइलम है ऑर्थ्रोपोडा। फिर आती है उसकी क्लास, ठीक है, और फिर आता है उसका ऑर्डर, ठीक है, और उसके बाद आती है उसकी फैमिली, फिर आती है जीनस, फिर आती है species और फिर आती है सब species, ठीक है, सब species, ठीक है। तो ये होती है हायरार्की। हमेशा सबसे बड़ा ग्रुप जो है सबसे पहले पढ़ा जाता है। समझ में आई बात? आप कहीं से कुछ भी उठा के नहीं पढ़ सकते, ठीक है। ये हायरार्की होती है, जैसे कि पापा को देखकर उनके पैर छूते हैं, पापा अपने दादाजी के छूते हैं, तो सबसे बड़ा जो होगा सबसे इज्जत उसी को मिलेगी और सबसे पहले उसी को पढ़ेंगे। उसके बाद हायरार्की में दूसरे नंबर पे ये, तीसरे नंबर पे ये, चौथे नंबर पे ये, पांचवें में, छठवें में, सातवें में, आठवें में। समझ में आ गई बात? इसको कैसे याद करें, कैसे याद करें madam? Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, sub species याद नहीं होता, कोई टेंशन नहीं। तो आप लिखो किंग, फिर किंग, फिर कर, ऐसे कर ऑर्डर फॉर गली सड़ी सब्जी, ठीक है। तो किंग एक पागल आदमी है तो उसने फिर से ऑर्डर कर दिया, ठीक है, ऐसा करो, करा ऑर्डर फॉर गली सड़ी सब्जी, ठीक है। तो किंग ने फिर से ऑर्डर करी गली सड़ी सब्जी, किंग kingdom फाइलम फिर करा क्लास ऑर्डर फॉर गली सड़ी सब्जी, ठीक है। इसको आप इस तरीके से याद रख सकते रख सकते हैं। सबसे बड़ा ये होता है, species को हम सबसे छोटा मानते हैं, ठीक है, species को हम सबसे छोटा मानते हैं, पर बहुत सारी species की सब species भी होती है, इसलिए हमने यहाँ पर इंक्लूड किया। दो species जो होती हैं वो आपस में इंटरब्रीड कर सकती हैं, समझ में आई बात? दो species जो होती हैं वो आपस में इंटरब्रीड कर सकती हैं, मतलब दो species के ही बच्चे पैदा होंगे। वैसे दो डिफरेंट species के भी हो सकते हैं, पर वो उतने उतने बच्चे सक्सेसफुल नहीं होते, ठीक है। जैसे कि आपका खच्चर हो गया, ये सब सक्सेसफुल नहीं होते, ठीक है। तो गधे घोड़े का बच्चा खच्चर हिन्नी, ठीक है। सो ये हो गया म्यूल हिन्नी, ये सब जो होते हैं ये रिप्रोडक्शन नहीं कर पाते, खैर वो बात अलग है। तो species जो होती है वो इंटरब्रीड होती है। सबसे छोटा टेक्सॉन, सबसे छोटा जो ग्रुप होता है इस पूरी हायरार्की में, हायरार्की समझ गए ना, सबसे बड़ा छोटा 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 सबसे छोटा। सब species को हम इसलिए इंक्लूड नहीं कर रहे क्योंकि हर species की सब species हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। ये कहानी क्लियर हो गई। आगे बढ़े हम लोग।
So all categories together constitute the taxonomic hierarchy. जितनी भी कैटेगरीज हैं बड़े से छोटी, ये सब एक सीक्वेंस में लगी होती हैं और एक हायरार्की का निर्माण करती हैं, ठीक है। We can memorize this by remembering each rank or taxon represent a group of organism that share some unique feature. बिल्कुल सही बात है। हर टैक्सॉन में, हर टैक्सॉन में, जैसे मान लो सबसे बड़ा टैक्सॉन ले रही हूँ मैं, kingdom, ठीक है। अब kingdom में मैंने क्या ले लिया, सपोज दैट मैंने ले लिया प्लांटे, ठीक है। सपोज दैट, ओहो हो, सपोज दैट कि मैंने kingdom में ले लिया प्लांटे, ठीक है। अब तुम मुझे बताओ कि अगर किसी भी चीज को, चीज बोलूंगी अभी मैं नहीं बोल रही हूँ प्लांट है, ठीक है, अगर मैं प्लांटे में रखना चाहती हूँ तो उसमें क्या होना चाहिए, बोलो क्या होना चाहिए? सबसे पहले उसे फोटोसिंथेसिस करना चाहिए, इजंट इट? फोटोसिंथेसिस करेगा इसका मतलब ये कि वो क्या होगा बच्चों, ऑटोट्रॉफिक होगा, ठीक है ना, ओके। उसके बाद उसमें एक स्पेशल टाइप का सेल ऑर्गेनल होना चाहिए जिसे हम कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट या सीधे सीधे कह दो प्लास्टिड। क्या होना चाहिए, क्लोरोप्लास्ट या प्लास्टिड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अब मैं इन्हीं दोनों को ले ले लेती हूँ, मान लो इन्हीं दोनों को ले ले रही हूँ। ये दो कैरेक्टर अगर आपके पास हैं, अगर आप फोटोसिंथेसिस कर पा रहे हो और अगर आप प्लास्टिड हो, ठीक है, और साथ में एक और चीज आपको लेनी बहुत जरूरी है, और अगर आप एक यूकैरियोटिक हो, ठीक है, अगर आप यूकैरियोटिक हो, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, तो आप प्लांटे के अंदर आओगे। यूकैरियोटिक हो, क्लोरोप्लास्ट है, फोटोसिंथेसिस कर सकते हो, इट मींस आप किस कैटेगरी के अंदर आओगे, प्लांटे के अंदर। तो ये जो लोग भी शेयर करेंगे वो सब प्लांटे के अंदर आएंगे। So each taxon has the organism, each taxon has the plant which share the common characteristics. तो जो भी फोटोसिंथेसिस करता है, जो भी ऑटोट्रॉफिक होता है, वो सब जो है एक ही ग्रुप में पाए जाएंगे। डन हो गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं आई। आगे बात करते हैं। Among the member of their group of category which are distinct from the organism kept in various other taxon. अब बताओ मुझे, ध्यान समझना, मैंने यहाँ पे प्लांट्स को रखा है, अब यहाँ पर मैंने सोचो कि एनिमल्स को रखा है। अब अगर मैं दोनों को मैच करूं, अब अगर मैं एनिमल kingdom को मैच करूं और मैं प्लांटे kingdom को मैच करूं, तो क्या वो मैच होंगे? नहीं होंगे। तो हर जो टैक्सॉन होता है वो दूसरे टैक्सॉन से, दूसरा टैक्सॉन मतलब उसी ग्रुप के मेंबर से नहीं, दूसरे टैक्सॉन से हमेशा डिफरेंट होता है, ठीक है। यही बात ये स्लाइड कह रही है। एक एक लाइन समझ गए आप? आगे बढ़ें और क्या कह रही है बात, ये समझाया मैंने। Diverse kind of organism known to scientists are studied from taxonomical aspects will lead to the development of different definite characteristics, categories, ठीक है।
देखो याद रखो कि हमको डेफ, अ, इतने सारे kingdom इतने सारे फाइलम बनाने की ज़रूरत सिर्फ इसलिए हुई क्योंकि पहले क्या होता था, पहले अपन नहीं, पहले क्या था भैया, प्लांट और प्लांट और एनिमल बना दिया, कोई दिख रहा है, फिर बीच में प्रोटिस्टा घुसा दिया, फिर बीच में फंगस घुसा दिया। पर धीरे धीरे जैसे जैसे नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म बढ़ते गए, लोगों ने बहुत ज़्यादा स्टडी की, तो उनको समझ में आया कि सबको एक साथ नहीं रखा जा सकता। समझ में आई बात? जैसे जैसे स्टडी बढ़ती गई तो वही समझ में आया कि सबको हम एक साथ नहीं रख सकते, सबका अपना एक कैरेक्टर होता है और जो लोग भी सेम कैरेक्टरिस्टिक शेयर करेंगे उनके लिए वो, जैसे मान लो जो भी सेम सेम कैरेक्टरिस्टिक रखेगा उसे एक ग्रुप में रखा जाएगा, जो भी उनसे डिफरेंट होगा वो अलग ग्रुप में फेंक दिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए कई ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो किसी टेक्सॉन को फॉलो नहीं करते, उन्हीं उन्हीं पापियों के लिए नए नए टेक्सॉन बनाए जाते हैं, ठीक है। समझ में आई बात? सो ये मैंने आपको बताया from the higher to the lower, हमेशा हम हायर टेक्सॉन से लोअर टेक्सॉन की ओर ही पढ़ेंगे। फाइलम हम यूज करते हैं एनिमल्स के लिए और डिवीजन हम यूज करते हैं प्लांट्स के लिए, ठीक है। मतलब है वो फाइलम पर यूज करते हैं ऐसा, ठीक है। Now look at this, look at the taxonomic categorical pyramid. हमेशा सबसे बड़ा क्या होता है? डोमेन। डोमेन हम पढ़ते नहीं है, आप लोगों को आर्की बैक्टीरिया जो है तो पढ़ाया जाएगा। तो आर्किया जो होता है वो है डोमेन, यूकैरिया डोमेन है। जितने भी यूकैरियोट्स आते हैं, जितने भी यूकैरियोट्स हैं वो सब किस डोमेन के अंदर आते हैं? आपके एनीमे यूकैरिया के अंदर। अब यूकैरियोटिक तो फंगस भी होता है, ठीक है, प्लांटे भी होता है, तो इसलिए डोमेन हम नहीं पढ़ते हैं, इसलिए हम डायरेक्टली किससे शो, शो करते हैं, शुरू करते हैं kingdom से। सबसे बड़ा kingdom टेक्सॉन कौन सा है? एनिमेलिया। फिर कौन सा है एनिमल के अंदर? फिर हम एक फाइलम पढ़ रहे हैं कॉर्डेट्स। कॉर्डेट्स कौन होते हैं? जिनके पास रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है, मतलब पीछे पीठ के पीछे कुछ ना कुछ होगा, ठीक है, कुछ ना कुछ पीठ में होना चाहिए तब तुम कॉर्डेट के अंदर आओगे, ठीक है। अब उसमें भी कॉर्डेट में बहुत सारे हैं, ठीक है। एक कुछ ऐसे होते हैं जिनकी जो एक होती है नोटोकॉर्ड, पढ़ेंगे उसके बारे में। नो नोटोकॉर्ड जो होती है वो क्या है कि रीढ़ की हड्डी का प्रिमिटिव फॉर्म है, उसमें convert notochord will convert into the रीढ़ की हड्डी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनमें नोटोकॉर्ड रहती है शुरू में, बाद में वर्टिब्रल कॉलम नहीं बनती और जीवन भर नोटोकॉर्ड रहती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनमें नोटोकॉर्ड होती है पर बाद में गायब हो जाती है। पर जन्म में के समय अगर आपके पास कुछ भी है, पीठ में रस्सी है, हड्डी है, जो भी है यार, वो तो आप किसके अंदर आओगे? कॉर्डेटा के अंदर। पर हम उसमें क्या पढ़ना चाहते हैं? मेमेलिया क्लास। मेमेलिया क्लास कौन सी होती है? जिनके पास मेमोरी ग्लैंड होती है, बच्चों को दूध पिलाने के लिए मेमोरी ग्लैंड होती है ना मम्मी के पास, वो उसमें भी हम किसमें बहुत बहुत सारे हो सकते हैं, शाकाहारी हो सकता है, मांसाहारी हो सकता है, उसमें भी हम किसको पढ़ना चाहते हैं? कार्निवोर, ऐसे मैमल जो बच्चों को दूध पिला सकते हैं और मांसाहारी हो। और किस फैमिली के बारे में पढ़ सकते हैं? कैनिडी। कैनिडी जिनके कैनाइन बड़े हों, कुत्ता है, बिल्ली, सब कैनिडी के अंदर आते हैं। उसमें भी हम वल्पस जीनस के बारे में पढ़ रहे हैं और वल्पस वल्पस मतलब लोमड़ी के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एक ऑर्गेनिज्म को सेपरेट कर लिया फ्रॉम द kingdom या डोमेन टू द species, ठीक है। इसी तरीके से हम सबका बना सकते हैं। ओके, आगे बढ़े। देखिए these seven obligate characters, obligate का समझते हैं, ऑब्लिगेट का मतलब each category is dependent to other.
समझ में आई बात? Each category is dependent to other, ठीक है। Categories in which all living organism are classified are arranged in the descending sequence, बढ़ते से घटके घटते की ओर, from the kingdom to the species, ठीक है। और असेंडिंग में बहुत सारे लोग, बहुत पापी पुरुष ऐसे भी रहते हैं जो species से पढ़ना शुरू करते हैं, kingdom से पढ़ना ही नहीं शुरू करते, पर हमें kingdom से ही पढ़ना है, ठीक है। Taxonomic hierarchy, taxonomic group, taxa are arranged in a different order from higher to lower categories. देखो जब अरेंजमेंट ऐसा है तो पढ़ना भी ऐसे ही पड़ेगा, समझ में आई बात? जब अरेंजमेंट ऐसा है तो पढ़ना भी ऐसा ही पड़ेगा हमेशा, ठीक है, बढ़ते से घटते की ओर। To categorize an individual group of organism, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? ताकि हम हर ऑर्गेनिज्म का एक डेफिनेट ग्रुप बना सकें। समझ में आई बात? हम हर ऑर्गेनिज्म का एक डेफिनेट ग्रुप बना सकें, इसलिए हम ये सारी कहानी इतने लोच लपाट कर रहे हैं, ठीक। This would help us the identifying the similarities and dissimilarities among the individual. बिल्कुल सही बात है। इससे क्या पता चला हमको, ये करने से और क्या पता चला? इससे हमें ये पता चला कि प्लांट और एनिमल डिफरेंट है। इससे ये पता चला कि प्लांट फोटोसिंथेसिस करता है, एनिमल नहीं कर सकता। इससे हमको ये पता चला कि प्लांट और बैक्टीरिया डिफरेंट है, ठीक है, वो प्रोकैरियोट है, प्लांट यूकैरियोट है। इससे हमें पता चला कि कुत्ता और इंसान अलग है, ठीक है, क्योंकि कुत्ते के दांत बड़े भोभो करता है, पूंछ होती है, चार पैर ऐसे चलते हैं। इससे ये पता चला कि मछली और इंसान अलग है। इससे पता चला कि मछली और मगरमच्छ अलग है, पता चला, ठीक है ना। ये taxonomic categories का सिर्फ और सिर्फ एक फायदा है कि हमारी स्टडी इजी हो जा हो सकती है। हम किसी भी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को ढूँढने जाएँगे तो हम उसके टेक्सॉन को भी पढ़ लेंगे, तो हम उस इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को देखकर ही बता सकते हैं कि शायद ये नाम नहीं बता पाओ भले, पर उसको देखकर तुम उसकी कैटेगरी, उसके ग्रुप को पता लगा सकते। अब कुत्ता आता है तो तुम बोलते हो पेड़ आ रहा, पेड़ आ रहा, तुम तो ये बोलते हो ना कुत्ता आ रहा है, ये किसका एनिमल है ना, तुमने देख के बता दिया। हाँ, अंधेरे में कुत्ता आ रहा तो भी जानते हो जानवर जानवर आ रहा है, ऐसा थोड़ी बोलते कि पेड़ चल के आ रहा है, ऐसा होता है कि नहीं होता है? ये बात समझ में आ गई बात आपको। सो, हमको ये पढ़ने से ये समझ में आता है बच्चों कि किसी भी स्टडी को ग्रुप करने से आसान हो जाएगी। दूर से चलती हुई आती हुई चीज को हम ये बता सकते हैं कि इसका ग्रुप क्या होगा, हम उसको अंदाज तो लगा ही सकते हैं ना, ठीक है। सो, इस तरीके से taxonomic categories जो होती हैं वो स्टडी को आसान, इजी बीजी भी बना देती हैं, ताकि हम जो है सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी को भी पता लगा पाए। Taxonomic have also develop some sub categories, ठीक है। सब फाइलम की, बहुत सारे फाइलम की सब फाइलम्स भी हैं, तो हमको पढ़ना नहीं है, ठीक है, बहुत ही कम के हम पढ़ेंगे, बहुत सारे फाइलम की सब फाइलम भी होती है, ठीक है। In the hierarchy to make this arrangement more transparent and scientifically useful. देखो बड़ी बड़ी कैटेगरीज बनाते हैं तो हमें ब्रॉड आइडिया मिलता है, पर उसकी भी छोटी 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 क्राइटेरिया बना देते हैं तो हमें माइन्यूट लेवल पे पूरा कैटेगराइजेशन, पूरी स्टडी मिल जाती है। ठीक है, सो आपको ये समझ में आ गया कि हमें kingdom से species की ओर बढ़ना है, कहाँ से क्या बढ़ना है। मैंने आज आपको सिखाया टेक्सोनॉमी कैटेगरी के बारे में। ठीक है, इसको पढ़कर आप अपनी स्टडी को बड़ा ही आसान बना सकते हैं। ठीक है, और हमेशा ये याद रखिए कि kingdom पहले ही पढ़ोगे, species से कोई नहीं शुरू करता। और अगर आप species से शुरू कर रहे हो तो सबसे बड़े मूर्ख हो बेटा, ऐसा अपने को नहीं करना है, अपने को kingdom से ही शुरू करना है और वहीं से ही शुरू करते हैं। ठीक है, पांच kingdom है विटेकर के फाइव kingdom क्लासिफिकेशन में। ठीक है, जो कि जो कि कौन से होते हैं, मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटे, फंजाई और एनिमेलिया, एक एक करके उसके बारे में पढ़ाया जाएगा। सो बच्चों, this is all about the taxonomic categories. I hope you learn and enjoyed the session. I hope कि ये कहानी जो मैंने आपको समझाई वो समझ में आई। See you in the next class. तब तक घर पर रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.